बहुत पुरानी बात है कि गांव में एक महिला रहती थी। वह बहुत ही धर्मात्मा थी। वह दान पुण्य करती, भगवान का भजन और सेवा भी करती, कभी किसी को गलत नहीं बोलती। सबसे प्रेम से मिलकर रहना उस महिला की आदत बन गई थी। बस उस महिला को एक ही दुख था कि उसका पति उस महिला को हर रोज किसी न किसी बात से लड़ाई झगड़ा करता था। उसके पति ने कई बार तो उसे इतना मारा कि उसकी हड्डियां टूट गईं। उसके पति का यही रोज का काम था। उस महिला ने एक दिन एक महात्मा से विनती की, हे प्रभु, क्या मेरे से कोई भूल हुई है? मैं तो सत्संग में जाती हूं, सेवा भी करती हूं, भजन सिमरन भी करती हूं, लेकिन मेरा पति मुझे रोज मारता है, मैं क्या करूं? उसकी बात सुनकर संत ने कहा, क्या तेरा पति तुझे भोजन देता है? तब उस महिला ने कहा, हां प्रभु भोजन देता है। फिर संत ने कहा, ठीक है, कोई बात नहीं। तब उस महिला ने सोचा कि अब शायद संत की कोई दया मुझ पर हो जाए और मेरे भाग्य का लेखा जोखा कुछ अच्छा लिख दे और उसके पति उसे मारना पीटना छोड़ दें। परंतु ऐसा कुछ नहीं हुआ। उसकी तो रोज की आदत बन गई थी, रोज अपनी पत्नी का पिटाई करना। समय के साथ कुछ साल बीत गए। फिर एक दिन उस महिला ने संत से पूछा, हे प्रभु, मेरा पति मुझे रोज मारता पीटता है, मेरा कसूर क्या है? तब संत ने फिर कहा, क्या वह तुम्हें भोजन देता है? तब उस महिला ने कहा, हां प्रभु भोजन देता है। फिर उसे संत कहती है, ठीक है, कोई बात नहीं। वह महिला निराश होकर अपने घर लौट आई। उसके पति का स्वभाव कुछ ऐसा ही रहा, रोज अपने पत्नी से लड़ाई झगड़ा मारपीट करना उसका आदत बन गया था। अब तो महिला बहुत तंग आ गई और एक साल गुजरने के बाद वह महिला फिर से संत के पास गई और बोली, मेरा पति अभी भी मुझे मारता पीटता है, मेरी हाथ की हड्डियां भी टूट गई हैं। हे प्रभु, मेरा कसूर क्या है? मैं तो सभी का सेवा भी करती हूं, पूजा भी करती हूं, फिर भी मेरी जिंदगी में सुख शांति क्यों नहीं है? हे प्रभु, अब बताइए ना। फिर से संत बोलते हैं, जो तुम्हें भोजन देता है या नहीं? उस औरत ने कहा, हां रोटी देता है। फिर संत कहते हैं, तब ठीक है। परंतु इस बार वह महिला जोर जोर से रोने लगी, हे प्रभु, मेरा कसूर क्या है, मुझे बताइए। मैंने कभी भी किसी का बुरा नहीं किया, फिर मेरे साथ ऐसा बर्ताव क्यों हो रहा है प्रभु? तब संत बोले, बेटी, तुम्हारा पति पिछले जन्म में तुम्हारा बेटा था, परंतु तुम उसकी सौतेली मां थी। तुम रोज उसको सुबह शाम मारती रहती थी और उसको कई कई दिनों तक खाना भी नहीं देती थी। भगवान की कृपा है कि वह तुम्हें भोजन दे रहा है। यह बात सुनकर वह महिला एकदम से चुप हो गई। तब संत ने कहा, बेटा, जो कर्म तुमने किए हैं उसका फल तो तुम्हें अवश्य भुगतना ही पड़ेगा। धर्मराज का लेखा जोखा कोई भी मिटा नहीं सकता।
धर्मराज जी सारे मनुष्यों के कर्मों के अनुसार उनकी लेखा जोखा करती रहती है। उसके बाद से वह महिला कभी भी संत से या भगवान से शिकायत नहीं की, क्योंकि वह अब सच को जान गई थी। इसीलिए हमें भी कभी भी किसी का बुरा नहीं करना चाहिए, सबसे प्रेम के साथ रहना चाहिए। हमारी जिंदगी में जो कुछ भी हो रहा है वह सब हमारे कर्मों का ही लेखा जोखा है, जिसका हिसाब किताब तो हमें देना ही पड़ेगा। पीछे का जो भी पाप का गोदाम जमा है, अगर उसे समाप्त करना है तो धर्मराज जी के नित्य नियम का पालन करें। इससे लोक और परलोक दोनों सुखमय बन जाएगा। प्रेम से बोले धर्मराज की जय।